हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको टॉप IITs बताने वाला हूँ इंडिया में 2023 की रैंकिंग के हिसाब से, NIRF Ranking के हिसाब से मैं आपको सब IITs की रैंकिंग बताऊंगा, कितनी कितनी रैंकिंग आती है, और मैं कुछ IITs का प्लेसमेंट भी बताऊंगा कि कितना कितना IITs का एवरेज प्लेसमेंट जाता है, मीडियन पैकेज क्या रहता है। तो अगर कोई मेरे चैनल पर नया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगेंगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप वीडियोस तो देखते हैं बट मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो मुझे सब्सक्राइब नहीं करते तो मुझे मोटिवेशन नहीं मिलता ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। तो इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ। तो चलिए देखते हैं टॉप IITs, सभी IITs के बारे में देखने वाले हम। तो चलिए सबसे पहले जो फर्स्ट नंबर पर आता है वो iit madras है, जिसकी NIRF Ranking 2023 की 1 है, जिसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1959 में, और उसका मीडियन पैकेज जो देखा जाए तो वो 17 लाख पर एनम का है। सेकंड नंबर पे जो iit आता है वो iit Delhi है, जिसकी 2023 की NIRF Ranking है 2, इस्टेब्लिशमेंट हुआ था इसका 1963 में, और इसका जो मीडियन पैकेज देखा जाए वो 20.50 लाख पर एनम का है। थर्ड नंबर पे iit आता है वो iit bombay है, जिसका NIRF Ranking 2023 की 3 है, उसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1958 में, और उसका पैकेज देखा जाए तो मीडियन पैकेज गया था उसका 18.80 लाख पर एनम का। फोर्थ नंबर पे देखा जाए तो वो iit kanpur है, जिसकी 2023 की NIRF Ranking 4 है, उसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1959 में, और उसका जो मीडियन पैकेज गया था 22.07 लाख पर एनम का। फिफ्थ नंबर पे आता है वो iit roorkee है, जिसका 2023 की NIRF Ranking गई थी 5, इस्टेब्लिशमेंट हुआ था इसका 1951 में, और इसका जो मीडियन पैकेज है वो 17 लाख पर एनम का है। सिक्स नंबर पे जो है iit kharagpur है, जिसकी 2023 की NIRF Ranking 6 थी, इस्टेब्लिशमेंट हुआ था इसका 2001 में, प्लेसमेंट जो बात की जाए इसकी मीडियन पैकेज गया था इसका 24 लाख पर एनम का। सेवेंथ नंबर पे देखा जाए तो iit Guwahati है, जिसका NIRF Ranking है 7, इस्टेब्लिशमेंट हुआ था इसका 1994 में। एट नंबर पे आता है वो iit Hyderabad है, जिसका NIRF Ranking 2023 की 8 है, इस्टेब्लिशमेंट हुआ था इसका 2009 में। नाइन्थ नंबर पे आता है iit Indore, जिसकी NIRF Ranking 2023 की 14 है, इस्टेब्लिशमेंट हुआ था इसका 2008 में, और प्लेसमेंट देखा जाए इसका मीडियन पैकेज तो वो 18.50 लाख पर एनम का गया था। अभी जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे IITs का दिया गया है, आप देख सकते हैं इसकी NIRF Ranking कितनी है और जो इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था वो कब हुआ था। तो मैंने जैसे कि आपको यहाँ पे 10 तक के बता दिया, जैसे कि iit BHU तक के मैंने आपको यहाँ पे देखिए, आप iit B, BHU का, अ, टेंथ नंबर पे आता है, उसकी NIRF Ranking 2023 की 15 है, इस्टेब्लिशमेंट हुआ था इसका 1926 में, प्लेसमेंट जो इसका एवरेज पैकेज गया था 22.77 लाख पर एनम का गया था। ठीक है, इसका जो हाईएस्ट पैकेज रहता है वो करोड़ों में जाता है इनका IITs का। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने 10 तक के iit BHU तक के बता दिया। उसके बाद फिर iit ISM Dhanbad आता है, उसके बाद iit Indore आता है, फिर उसके बाद iit Ropar है, iit Mandi है, iit Gandhinagar है, iit Jodhpur है, iit पटना है, iit भुवनेश्वर है, iit तिरुपति है, iit पलक्कड़ है, iit जम्मू है, iit धरवाद है और iit भिलाई है। तो यहाँ पे आप सारे आईआईटीज़ का NIRF Ranking और इस्टेब्लिशमेंट देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होंगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, जिससे कि मुझे ऐसा लगता है कि मैं और वीडियोस बनाते जाऊँ आपके कॉलेजेस के लिए। तो और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, मेरे को अच्छा लगता है और मेरे को मोटिवेशन मिलता है ऐसे और वीडियोस बनाने के लिए। तो वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।